आज की एक्टिविटी है बोड बनाना बच्चों के कला और शिल्प करने से हाथ, आग और सोच एक साथ काम करती है तो चलिए देखते हैं पेपर बोड कैसे बनाना है देखिए स्क्वेर पेपर यानि चॉकर पेपर काटने के लिए ये ऐसे पेपर रहेगा उसे हमें ये ऐसे त्रिकुन तरह से फोल कर लेना है फिर ये जो बचा हुआ पेपर है इसको हम ऐसे फोल कर सकती है ये देखें ऐसे ये देखें ये हमारा स्क्वेर पेपर बन गया और ये जो बचा हुआ पेपर है इसे हमें अच्छे से फोल करके पार देना है आप कैची का इस्तमाल भी कर सकते हो या ऐसे ही फार सकते हो ये बन गया हमारा square paper चलिए हम शुरू करते हैं ये मैंने एक paper ले लिया अभी मैं इसको fold कर रही हूँ दिखिए मैंने इसको fold किया ये पहला fold किया फिर ये मैंने किया तूसरा पोल्ड ये दिखिए ऐसे चोटा चौकन बना दिया दिखिए ये पहला पोल्ड है ये दूसरा पोल्ड है ये बन गया अभी हमें क्या करना है ये रेको एक, दो, तीन और ये चा हिस्सी है तो हमें एक, दो, और तीन हिस्सों को ऐसे त्रीकोन पोल्ड करना है देखिए आदा पोल्ड करना है ऐसे ये देखिए फिर बेपर को घुमा के दूसरा पोल्ड भी इसे तरफ से भी ऐसे तीरी कोन फूल करना है देखिए ऐसी फिर इसको इसे हाथ में बकड़के ऐसे खोलना है और बीच में उंगली डालते हैं इसको थोड़ा सा प्रेस कीजिए देखिए ये बन गया हमारा ऐसे वापसे छोटा स्क्वेर बन गया देखिए फिर हमें जो ये सीरा है ये साइड है ये कोना है स्क्वेर का वो दोनों पकड़के ऐसे खीचने है देखिए ये ऐसे ये बन गई हमारी पेपर बूट देखिए आप खर पे ये अक्टिविटी कीजिए करते वाप फोटो और वडियो लेके आमें सरूर भेजिए धन्यवाद